सो कैसे हो दोस्तों, आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पे स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं क्लास एट साइंस का सेकंड चैप्टर हेल्थ और डिसीजेस। सो सबसे पहले हम देखेंगे व्हाट इज़ हेल्थ. आपने बहुत सारे लोगों के मुँह से सुना होगा कि अगर उस इंसान को डिसीज नहीं है तो वो हेल्दी है। जी हाँ, ये सही है, लेकिन ये पूरा सच नहीं है। व्हाट इज़ हेल्थ मतलब कोई भी लिविंग ऑर्गेनिज्म तीन पॉइंट्स में अगर वो फिट है तो हम उससे कहेंगे कि वो इंसान या फिर वो लिविंग ऑर्गेनिज्म हेल्दी है। सबसे पहला पॉइंट है कि वो फिजिकली फिट होना चाहिए। फिजिकली मतलब जो हमें दिखता है, जैसे उसके हाथ अच्छे होने चाहिए, पैर सभी अच्छे से काम करने चाहिए और उसे हम कहेंगे फिजिकली फिट। और उसके साथ साथ उससे कोई डिसीज़ भी नहीं होना चाहिए, मतलब डिसीज़ फ्री होना चाहिए, तो हम उस तो हम कहेंगे कि वो इंसान फिजिकली फिट है। अब हमारा सेकंड पॉइंट है कि वो जो इंसान है वो मेंटली फिट होना चाहिए। मेंटली फिट मतलब उसके ब्रेन में कोई डिसऑर्डर नहीं होना चाहिए, उसका ब्रेन अच्छे से काम करना चाहिए, तो हम उसे कहेंगे मेंटली फिट है। और थर्ड पॉइंट है हमारा कि वो इंसान सोशली फिट है। सोशली फिट मतलब वो जो इंसान है वो सोसाइटी से जुड़ा होना चाहिए, मतलब उसे कोई डिप्रेशन नहीं होना चाहिए और वो सोसाइटी से जुड़ा होना चाहिए, तो हम उसे कहेंगे सोशली फिट। सो अगर ये इंसान फिजिकली फिट, मेंटली फिट और सोशली अगर फिट है तो हम उसे कहेंगे कि वो इंसान हेल्दी है। सो आई होप आपको हेल्थ समझ में आ चुकी होगी। सो अब हम पढ़ेंगे व्हाट इज डिसीज. डिसीज क्या होता है? Disturbance in physiological and psychological processes of body is called as disease. मतलब जो हमारी बॉडी है उसके कुछ फिजियोलॉजिकल और साइकोलॉजिकल प्रोसेसेस होती है, तो अगर उसमें कुछ भी डिस्टर्बेंस आ गया तो हम उसे कहेंगे कि उसे डिसीज हो चुका है। जैसे साइकोलॉजिकल प्रोसेसेस मतलब जो हमें नहीं दिखती, मतलब हमारे बॉडी के अंदर कुछ प्रोसेस में कुछ गड़बड़ी आ गई तो हम कहेंगे कि उसे डिसीज़ है। फिजियोलॉजिकल मतलब जो हमें दिखता है, जैसे उसके हाथ दर्द कर रहे हैं या फिर उसे कफ हो चुका है, सर्दी हो चुकी है, तो हम उसे कहेंगे कि उसे डिसीज़ है। सो आई होप आपको हेल्थ और डिसीज़ दोनों समझ में आ चुके होंगे। अब हम नेक्स्ट पॉइंट की तरफ बढ़ते हैं और हमारा नेक्स्ट पॉइंट है ये डायग्राम। जी हाँ, ये जो डायग्राम है ये हमें बहुत सारी चीज़ बताती है। तो इसमें सबसे पहले हमारे पास है हेल्थ। अब हम सोचेंगे कि हेल्थ क्या होती है, तो हमने अभी पढ़ा हेल्थ मतलब अगर हम मेंटली फिट है, फिजिकल फिट है और सोशल अगर हम फिट है तो हम उससे कहेंगे कि हम वो इंसान हेल्दी है। तो आई होप आपको हेल्दी या फिर हेल्थ समझ में आ चुका होगा। अब हम बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट पॉइंट की तरफ। सो सबसे पहले हमारे पास है टाइप ऑफ डिसीजेस। डिसीज के कितने टाइप्स हैं, तो हमारे पास जनरली दो टाइप्स है। फर्स्ट है अकॉर्डिंग टू ड्यूरेशन और सेकंड है according to reason. According to duration मतलब ऐसे डिसीजेस जो ड्यूरेशन के हिसाब से आते हैं, मतलब टाइम के हिसाब से आते हैं, जैसे short term diseases, long term diseases.
तो ये होती है according to duration. Short term diseases मतलब जैसे आज आपको बुखार है तो वो कल चला जाएगा, तो ये हो गया short term diseases. Long term diseases मतलब जैसे आपको आज खोखला है या फिर और कुछ बहुत सारे डिसीजेस जो बहुत लंबे समय तक रहने वाले हैं, तो हम उसे कहेंगे लॉन्ग टर्म डिसीजेस। सो ये दो टाइप्स होते हैं अकॉर्डिंग टू ड्यूरेशन के। और अब हम पढ़ेंगे डिसीजेस अकॉर्डिंग टू रीजन। अब ऐसे डिसीज जो कुछ रीजन की वजह से हमें हुए हैं, जैसे फर्स्ट है हेरिडिटरी डिसीजेस। हेरिडिटरी डिसीजेस मतलब ऐसे डिसीज जो बायोलॉजिकल कैरेक्टर्स के वजह से हमें हुए हैं। जैसे पेरेंट्स से कुछ डिसीजेस ऑफस्प्रिंग में अगर ट्रांसफ़र हुए हैं तो हम उसे कहेंगे हेरिडिटरी डिसीजेस। और सेकंड आता है एक्वायर्ड डिसीज। एक्वायर्ड डिसीज मतलब हम वो डिसीज कहीं से लाए हैं उठा के। तो एक्वायर्ड डिसीज के दो टाइप्स होते हैं। फर्स्ट होता है इन्फेक्टियस डिसीज और सेकंड होता है नॉन इन्फेक्टियस डिसीज। जो इन्फेक्टियस डिसीज होता है तो वो होता है कि मतलब एक इंसान से दूसरे इंसान को हो सकता है। मैं यहाँ पे इंसानों का एग्जांपल लेता हूँ, लेकिन आप समझ जाना कि इंसान नहीं, कोई भी लिविंग ऑर्गेनिज्म यहाँ पे लागू होता है। तो इन्फेक्टियस डिसीज मतलब एक इंसान से दूसरे इंसान को हो सकता है या फिर एक लिविंग ऑर्गेनिज्म से दूसरे लिविंग ऑर्गेनिज्म को हो सकता है। जैसे कॉमन कोल्ड मतलब अगर मुझे जुक-, जुकाम है तो दूसरे आदमी को भी वो जुकाम हो जाएगा। तो ये जो डिसीज है ये ट्रांसफ़र हुआ है एक इंसान से दूसरे इंसान को, तो वो हो गया हमारा कॉमन कोल्ड मतलब इन्फेक्टियस डिसीज। और जैसे फीवर, अगर आज हमें बुखार है तो वो कल किसी और को भी हो सकता है, तो वो भी हो गया हमारा इन्फेक्टियस डिसीज। अब हमारा है non infectious disease. Non infectious disease मतलब एक इंसान से दूसरे इंसान को नहीं हो सकता। बट आपको मैं बता दूं, इन्फेक्टियस डिसीज में एक और टाइप आता है, उसका नाम है, तो वो है कोरोना। और अब हम पढ़ेंगे non infectious diseases. Non infectious disease मतलब एक इंसान से दूसरे इंसान को नहीं हो सकता, तो मतलब उसका एक इंसान से दूसरे इंसान की तरफ ट्रांसफ़र होना मना है, तो वो होता है नॉन इन्फेक्टियस डिसीजेस। जैसे डायबिटीज़ और हार्ट डिसीजेस, तो ये सभी होते हैं हमारे पास non infectious diseases. So I hope आपको समझ में आ चुका होगा। और अब हम पढ़ेंगे इन्फेक्टियस डिसीजेस के बारे में ब्रीफली और उसके एग्जाम्पल्स भी अब हम देखेंगे। तो सबसे पहले एग्जाम्पल आता है डेंगू मलेरिया। जी हाँ, डेंगू होता क्या है, सबसे पहले हम देखेंगे डेंगू कैसे होता है। Mosquitoes lay egg in stored water and thereby population increases. किसकी पॉपुलेशन? मच्छरों की पॉपुलेशन इंक्रीज होती है। क्यों इंक्रीज होती है? क्योंकि जो मॉस्किटोज है, मच्छर, वो स्टोर्ड वाटर में मतलब रुका हुआ पानी में अपने अंडे को रखते हैं और इसके वजह से उनकी पॉपुलेशन इंक्रीज होती है धीरे धीरे और हमें डेंगू होता है। सो अभी तक डेंगू की कोई दवाई नहीं आई है। सो अब आप लोगों में से बहुत सारे लोग पूछेंगे कि जो मच्छर होता है वो क्लीन पानी में अपने अंडे को देता है या फिर डर्टी वाटर में। तो इसका जवाब है कि वो स्टोर्ड वाटर में अपने अंडे को रखता है, ना क्लीन देखता है ना डर्टी देखता है। अगर वो वाटर स्टोर्ड है तो वो अपने अंडे को उसमें रख देगा। सो I hope आपको ये समझ में आ चुका होगा। अब हम सेकंड इन्फेक्टियस डिसीज है स्वाइन फ्लू। स्वाइन फ्लू मतलब अभी दो, अभी कुछ सालों पहले स्वाइन फ्लू भी कोरोना की तरह बहुत स्प्रेड हुआ था। तो जो स्वाइन फ्लू होता है वो क्या होता है? स्वाइन फ्लू एक डिसीज है और वो infection for swine flu occur through pigs and human, मतलब पिग्स और ह्यूमन की वजह से वो इन्फेक्ट होता है एक से दूसरों की तरफ, तो हम उसे कहेंगे swine flu. It also spread from virus, मतलब जो स्वाइन फ्लू है वो वायरस से भी स्प्रेड होता है। सो I hope आपको स्वाइन फ्लू और डेंगू समझ में आ चुका होगा। अब हम पढ़ेंगे नॉन इन्फेक्टियस डिसीज और ये हमारा लास्ट लेक्चर। इस डिसीज में सबसे पहले आता है कैंसर। जी हाँ, आपने सुना होगा cancer. Uncontrolled and abnormal cell growth is called cancer. Cancer can cause from tobacco, gutkha, smoking. मतलब अगर हमारे पास, आपको पता है हमारी बॉडी सेल्स से बनी होती है, सो, अगर सेल की ग्रोथ होनी अच्छी बात है, लेकिन अगर सेल की ग्रोथ अनकंट्रोल होने लगेगी और अब नॉर्मल, अब नॉर्मल मतलब सेल की ग्रोथ नॉर्मल नहीं हो रही है तो हम उसे कहेंगे अब नॉर्मल। और अनकंट्रोल मतलब सेल की ग्रोथ अनकंट्रोल हो गई तो तब हम उसे कैंसर कह सकते हैं। जैसे आपने कैंसर वाले पेशेंट को देखा होगा तो उनके गले में बहुत सारे सेल्स ज़्यादा के ग्रो हो जाते हैं, तो हम उसे कहें, कहेंगे कि वो कैंसर हो, हो गया है उसको। Cancer can cause from tobacco, gutkha, smoking. जो कैंसर होता है वो टोबैको से होता है, गुटखा से होता है और स्मोकिंग से भी कैंसर होता है। डायबिटीज़, ये भी एक नॉन इन्फेक्टियस डिसीज होता है। The hormone insulin produce in the pancreas control the level sugar in blood. If insulin is secreted low, glucose level cannot be controlled. This disorder can called, can cause diabetes. मतलब एक हार्मोन होता है, उसका नाम होता है इंसुलिन, वो पेनक्रियाज में प्रोड्यूस होता है। जो इंसुलिन होता है उसका काम होता है कि जो ब्लड में जो शुगर की लेवल है उसे कंट्रोल करना। अगर इंसुलिन अगर कम सिक्रेट होने लगा तो जो ब्लड में जो शुगर की लेवल है वो हाई होने लगेगी। शुगर मतलब ग्लूकोज की लेवल, तो इसकी वजह से हमें डायबिटीज़ हो सकता है और इसी को हम कहेंगे डायबिटीज़। सो जो डायबिटीज़ है वो भी एक नॉन इन्फेक्टियस डिसीज़ होता है।
अब हमारा नेक्स्ट है heart attack. Heart attack भी एक नॉन इन्फेक्टियस डिसीज होता है। Heart has to perform more work that lead to stress, it may cause heart attack. मतलब अगर हार्ट ज़्यादा वर्क करने लग गया, ज़्यादा स्ट्रेस लेने लग गया, तो वो heart attack भी आपको करवा सकता है। तो इसीलिए आपको स्ट्रेस नहीं लेना है और स्टडी टाइम को सब्सक्राइब करना है। Thank you for watching.